हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। मैं आपका दोस्त पंकज और स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो हमारी होने वाली है meerut outer ring road के बारे में। और जैसे कि मैंने आपसे पहले भी आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ meerut outer ring road की, जो कि गढ़ रोड से लेके आपके हापुड़ रोड तक और आपका मवाना रोड से लेकर आपके बाकी कई लोगों का सवाल था कि अगर मवाना रोड से और आपका हरिद्वार बाईपास यानी कि एन एच फिफ्टी एट पर जाना हो तो हम कैसे जाएंगे। तो आपको बता दूं कि जो meerut outer ring road बन रही है वो आपको डायरेक्टली मवाना रोड से और आपके एन एच फिफ्टी एट पर लेके जाने वाली है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको लेकर चलूँगा मवाना रोड से और आपके एन एच फिफ्टी एट तक। तो जो हमारे अभी आप सामने देख पा रहे हो ये जगह है सलारपुर और आपका शांति निकेतन विद्यापीठ जो स्कूल है उसके जस्ट सामने से, और यहीं से ये, ये हमारे राइट में चली जाएगी आपके गढ़ रोड की तरफ या कह सकते हो आप किला रोड की तरफ, और हमारे लेफ्ट में जाएगी ये एन एच फिफ्टी एट यानी कि हरिद्वार बाईपास की तरफ, और जो कि यहाँ से सलारपुर से लेकर और इसको कनेक्ट करने वाली है दोराला में। तो जो दोराला का फ्लाईओवर है उसके पास में ये ले जाके कनेक्ट करने वाली है। तो चलिए फिर बढ़ते हैं वीडियो में आगे और आपको दिखाता हूँ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन कि इस पर कितना काम हुआ है और कितना बाकी है। अभी जैसा कि अभी यहाँ आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर मिट्टी वगैरह पड़ी हुई है और यहाँ पर पानी डला हुआ है तो गारा हो रखी है। बाकी बढ़ते हैं फिर भी आगे और देखते हैं कितना काम इस पर हुआ है। बाकी अगर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी बढ़ते हैं आगे, आपको दिखाता हूं मैं। जैसे ही हम आपके एन एच थर्टी फोर से और नीचे की तरफ यानी कि आउटर रिंग रोड की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर आपको आ, काम होता हुआ नजर आ जाएगा। तो यहाँ पर मिट्टी वगैरह डाली गई है और उसकी लेवलिंग की जा रही है। अभी बाकी आगे में मैं दिखाऊंगा कि कई जगह पर रोड बनाने का काम भी किया जा रहा है। तो यहाँ से आगे जाने का रास्ता नहीं है तो हमें थोड़ा सा घूमकर जाना पड़-, पड़ेगा। तो चलिए फिर थोड़ा सा घूमकर चलेंगे, अब वापस वहीं जाना पड़ेगा हमें और वापस दोबारा से नीचे से हमें आना पड़ेगा। तो यहाँ पर रिंग बनने वाला है जो कि आपके एन एच थर्टी फोर जो है आपका मेरठ पौड़ी नेशनल हाईवे, उसको कनेक्ट करने के लिए आउटर रिंग रोड से, और आपका अगर किसी को मवाना वगैरह जाना है या मेरठ सिटी के अंदर जाना है तो उसके लिए यहाँ पर रिंग बनाया जा रहा है। तो यहाँ पर इंटरचेंज होगा meerut outer ring road का, जैसा कि आप देख भी सकते हैं यहाँ पर, और अभी मिट्टी की लेवलिंग वगैरह का काम यहाँ पर किया जा रहा है। तो चलिए फिर बढ़ते हैं आगे और मैं आपको कंप्लीट मवाना रोड से लेकर और दोराला तक, जहां पर ये एन एच फिफ्टी एट से कनेक्ट होता है, वहां तक की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। और अभी यहां पर जो देख पा रहे हो, अभी वीडियो की क्वालिटी आपको अच्छी नहीं लग रही होगी क्योंकि यहां पर धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा उड़ रही है, तो इस वजह से अब देख भी सकते हो कि बहुत ज़्यादा धूल हो रखी है और इसी वजह से थोड़ा सा सा क्वालिटी सही नहीं आ रही है और शायद कैमरे पर धूल मिट्टी आ गई है। तो मैं इसको साफ़ करता हूँ, फिर आपको आगे दिखाता हूँ। तो दोस्तों आपका इंटरचेंज से 100 मीटर आगे चलने के बाद में यहाँ हमें नज़र आती है रोड बनती हुई। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ से और मैं आपको आगे दिखाता हूँ। जैसा कि आप सामने देख भी पा रहे होगे कि यहाँ पर रोड को बनाने का काम किया जा रहा है। यह है meerut outer ring road, जो कि आपके मवाना रोड से लेकर और आपका एन एच फिफ्टी एट पर कनेक्ट करेगी दोराला में। और आप यहाँ पर बीच में देख भी पा रहे होंगे कि पोल लगाए गए हैं जो लाइटिंग वगैरह के लिए, लेकिन बीच में डिवाइडर का कोई भी काम होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है यहाँ पर। बाकी काफ़ी दिन बाद वीडियो आ रही है, कारण इसका ये था कि मैंने कई वीडियो शूट कर रखी थी, लेकिन हमारा मेमोरी कार्ड जो था वो करप्ट हो गया, क्योंकि गर्मी इतनी है तो गर्मी के कारण मैंने इस इतनी भयंकर गर्मी में आपका दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे और साथ ही साथ मेट्रो जो दिल्ली मेट्रो की पिंक लाइन है वो भी शूट कर रखी थी, लेकिन जैसे ही यहाँ आके सिस्टम में लगाया कार्ड तो कार्ड हो गया करप्ट, जिसकी वजह से काफ़ी दिन से वीडियो नहीं आ पा रही। और बाकी धूप इतनी ज़्यादा है, गर्मी इतनी ज़्यादा है कि काफ़ी मुश्किल हो रही है वीडियो बनाने में, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये वीडियो। और वीडियो कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। बाकी बढ़ते हैं फिर आगे और आपको दिखाता हूँ। कुछ कुछ जगहों पर रोड बनाई जा रही है और कुछ जगहों पर अभी मिट्टी डाल रखी है और वहाँ पर उसकी लेवलिंग की जा रही है। अभी जैसा कि यहाँ पर आप सामने देखोगे कि यहाँ पर मिट्टी, मिट्टी के ढेर भी लगे हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे, तो यहाँ पर मिट्टी की लेवलिंग की जा रही है, उसके बाद में रोड बनाने का काम किया जाएगा। और जैसा कि आप सामने देख पा रहे हो, ये जो आपका इलेक्ट्रिसिटी का जो पोल है ये भी रोड पर बीच में ही आ गया है और साथ ही साथ यहाँ पर अंडरपास बनाने का काम किया जा रहा है। बाकी यहाँ से आगे नहीं बढ़ सकते हम, फिर हमें पीछे से जाना पड़ेगा और वापस घूमकर हमें नीचे से आना पड़ेगा। तो चलिए फिर और मैं आपको बता दूं कि जो ये आपका आउटर रिंग रोड है ये आपके खेतों से काफ़ी ऊपर होने वाला है। तो जैसा कि आप साइड में देख भी सकते हो कि कितनी ऊंचाई पर जाकर ये आपका मेरठ रिंग रोड है। अभी हमें चलना पड़ेगा रोड, रोड के साइड से, और आगे आपको दिखाता हूँ मैं कि कितना काम ये इस जो रिंग रोड है इस पर हुआ है। तो यहाँ जो ये थोड़ा सा एरिया है यहाँ पर अभी मिट्टी वगैरह डाली जा रही है और आगे सामने आप देखोगे कि वहाँ पर मिट्टी डालकर लेवलिंग की जा रही है। और ये ट्रक वगैरह यहाँ आप देख पा रहे होगे जो कि काफ़ी तेज़ी के साथ में इस पर काम किया जा रहा है। तो सबसे पहले लेवलिंग का काम किया जा रहा है और किस कुछ जगहों पर जहाँ पर लेवलिंग की जा चुकी है वहाँ पर रोड बनाने का भी काम किया जा रहा है। बाकी चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अभी यहाँ से साइड से हम निकल कर जाएंगे। अभी कुछ जगहों पर मिट्टी डाल के लेवलिंग की जा चुकी है, लेकिन कुछ जगहों पर अभी बाकी है। जैसा कि आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पर आगे एक फ्लाईओवर की तैयारी की जा रही है, जिसकी फाउंडेशन यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर फाउंडेशन बनाई जा रही है, जो कि आपका यहाँ फ्लाईओवर होने वाला है, फ्लाईओवर अंडरपास होने वाला है। और फिर आगे देखोगे आपकी दोनों साइड में अंडरपास के लिए यहाँ पर भी इसकी फाउंडेशन तैयार की जा रही है। और मैं आपको बता दूं कि जो meerut outer ring road है इससे काफ़ी फ़ायदा होने वाला है मेरठ और बाहर के लोगों के लिए भी। अगर कोई बाहर से आने वाला है और मेरठ में एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो इस रिंग रोड को यूज करके वो आसानी से जा सकता है। आपको बता दूं कि अगर दिल्ली से आने वाले बंदे को किसी को भी मवाना रोड पर जाना है तो उसको मेरठ सिटी के अंदर से आना पड़ता था आपसे पहले, तो अब वो आउटर रिंग रोड लेकर जैसे ही ये तैयार हो जाएगी, काफ़ी जल्दी ये तैयार होने वाली है, तो जैसे ही ये तैयार हो जाएगी तो वो आउटर रिंग रोड के साथ में आपके मवाना रोड, किला रोड, Garh Road-Hapur Road और साथ ही साथ आपका एन एच फिफ्टी एट पर तो वो डायरेक्ट भी आ सकता है आपका, लेकिन इन बाकी रोड पे वो आसानी से पहुंच सकता है मेरठ से बाहर बाहर। और जैसा कि अभी यहाँ सामने देख पा रहे हो तो यहाँ पर पानी भरा हुआ है और इसलिए हम यहाँ से अंडरपास से अंडरपास के थ्रू हम दूसरी तरफ जाएंगे और फिर मैं आपको आगे रिंग रोड के बारे में दिखाता हूँ कि कितना आगे काम हुआ है। और जैसा कि मैं आपको बता रहा था तो जो दिल्ली meerut expressway का जो फेज फाइव है वो जाकर मिलता है आपका हापुड़ रोड से, और उसी के पास से आपकी रिंग रोड स्टार्ट होती है जो कि गढ़ रोड होते हुए उसके बाद किला रोड, मवाना रोड और जो कि मवाना रोड से आपका एन एच फिफ्टी एट को दोबारा से कनेक्ट करेगी। तो उसको मैं आपको सामने दिखा ही रहा हूँ। और उसी के साथ में आपका ganga expressway को भी आपका रिंग रोड कनेक्ट करेगा। जहाँ पे आपका हापुड़ रोड पर जो रिंग रोड मिलने वाला है, वहाँ से लगभग दो तीन किलोमीटर आगे आपका ganga expressway स्टार्ट होता है। तो ganga expressway का भी इंटरचेंज और साथ ही साथ आपका दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस के, के फेज फाइव और रिंग रोड, ये सारी आपस में कनेक्ट हो जाएंगी, जिससे कि मेरठ के बाहर बाहर ही आप ट्रैवल कर सकते हैं एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। क्योंकि अब से पहले अगर गढ़ रोड से और मेरठ एन एच फिफ्टी एट आना होता था तो उनको पूरा मेरठ पार करना पड़ता था मेरठ सिटी के अंदर से, जिसकी वजह से जाम भी बहुत ज़्यादा लगते थे और आगे आने वाले समय में उस जाम से निजात मिलने वाली है लोगों को और लोगों के आने जाने में बहुत ज़्यादा सुविधा होने वाली है। तो जैसा कि अब यहाँ आप देखोगे कि यहाँ पर मिट्टी की लेवलिंग वगैरह कर दी जा चुकी है। और आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। और बाकी बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हो कि यहाँ पर मिट्टी की लेवलिंग की जा रही है और अभी तो यहाँ पर शायद क्योंकि दोपहर का समय है और बहुत तेज़ धूप है तो अभी यहाँ पर आपको कोई काम करता हुआ नज़र नहीं आ रहा। और सामने आप देखोगे तो यहाँ पर फ्लाईओवर की तैयारी की जा रही है, जो फाउंडेशन है फ्लाईओवर की वो तैयार कर ली गई है। और अभी लगता है मुझे कि वापस जाना पड़ेगा यहाँ से भी। यहाँ नीचे उतरने के लिए अगर रास्ता मिल जाता है तो मैं नीचे उतर जाऊँगा, नहीं तो मुझे फिर वापस इतने ही दूर जाना पड़ेगा और वहाँ से वापस आना पड़ेगा। लोग बहुत दूर दूर जाते हैं ऑफ रोडिंग करने के लिए और मैं मेरठ के अंदर ही ऑफ रोड कर रहा हूँ यहाँ पर। अभी लगता तो है कि यहाँ से निकल जाएंगे। तो वैसे तो रास्ते बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, लेकिन फिर भी हम निकल जाएंगे आगे। और यहाँ पर फ्लाईओवर की तैयारी की जा रही है। बाकी बढ़ेंगे आगे। और जैसा कि आप देख भी सकते हो कि यहाँ पर फाउंडेशन तैयार कर ली गई है, लेकिन दोनों साइड दो से अभी कनेक्ट नहीं किया गया है। और आगे की साइड में अगर देखोगे तो अभी यहाँ कुछ एरिया में आपको काम होता हुआ नज़र नहीं आएगा, क्योंकि ये मेन मेन रास्ता है जो आसपास के गांव हैं उनके लिए मेन रोड है, तो इसको अभी छोड़ा गया है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको काम नहीं देखने के लिए मिलेगा।
चलिए फिर देखते हैं आगे कि कितना काम हुआ है बाकी आगे के रास्ते में। तो जो अभी इस एरिए में है तो यहाँ पर अभी काम यहाँ पे कुछ नहीं नज़र आ रहा है। बाकी हाँ, थोड़ा सा दूर आगे जाके हमें दोबारा से रिंग रोड नज़र आ रही है। और मैं आपको बता दूं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करता हूं कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा एरिया को कवर करके दिखा पाऊँ, तो इस वजह से वीडियो ज़्यादा लंबी हो सकती है। तो क्योंकि मैं इसमें कटिंग नहीं करता हूँ वीडियोस में, आपको जैसी वीडियो है वैसी ही आपको दिखाता हूँ। और सूट में भी मैं मोस्टली वीडियोस यानी कि मोस्टली रोड वगैरह को कवर करता हूँ। अभी जैसा कि अभी स्टार्टिंग से हम चले हैं तो मैंने मोस्टली कंप्लीट ही शूट किया है, जो कि आप कंप्लीट देख पाएँ कि कहाँ पर कितना काम हुआ है। और अगली साल तक ये स्टार्ट हो जाएगा, तो 2025 में ये स्टार्ट होना है। और आपने अगर बाकी की रिंग रोड की वीडियो देखनी हो तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, जिसमें कि आपको इनर रिंग रोड की वीडियोस भी देखने के लिए मिलेगी और साथ ही साथ आपका जो outer ring road Mawana road से गढ़ रोड, किला रोड और आपका हापुड़ रोड पर जाकर मिलती है, वो भी मैंने वीडियो डाली हुई है चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं। बाकी अगर आपको दिल्ली मेरठ आर आर टी एस या दिल्ली देहरादून एक्सप्रेसवे इन ये वीडियोस भी देखनी है तो आप जाकर देख सकते हैं। बाकी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से अब आगे बढ़ते हैं हम, तो यहाँ पर आपको रोड नज़र आना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर आपका रोड़ी वगैरह डाल दी गई है और उसकी भी लेवलिंग की जा चुकी है और उसके बाद में रोड को कंप्लीट करने का काम यहाँ पर किया जाना है। तो जैसा कि आप सामने भी देख सकते हो कि यहाँ पर ट्रक वगैरह लगे हुए हैं और बाकी यहाँ पर काम किया जा रहा है। तो अभी दोपहर का टाइम है और धूप भी जो ज़्यादा है, तो इस वजह से हो सकता है कि आपको यहाँ पर ज़्यादा लोग काम करते हुए नज़र ना आए। और बाकी मोस्टली जगहों पर मिट्टी वगैरह डाली जा रही है और उसकी लेवलिंग की जा रही है। तो जैसा कि आप यहाँ सामने रोड देख पा रहे हो कि ट्रक खड़ा हुआ है, मिट्टी इसमें भरी हुई है। और चलिए फिर आगे चलते हैं और यहाँ से फ्लाईओवर की तैयारी की जा रही है। तो यहाँ से एक और आगे जाके फ्लाईओवर होने वाला है और आगे जो गांव होने वाला है उसको देखते हैं कौन सा गांव है, क्योंकि इस एरिया में मैं कभी पहले तो नहीं आया हूँ। और बाकी जो ये ट्रक चल रहे हैं इन्होंने धूल इतनी उड़ाई हुई है बहुत ज़्यादा।
और जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि कितना काम यहाँ पर फ्लाईओवर के लिए किया गया है। जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर फाउंडेशन तैयार की जा रही है। और आपको मैं गांव भी बताता हूँ कौन सा है, यहाँ पर बोर्ड लगा हुआ है। तो ये है गांव खनौदा। और जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर भी काम काफ़ी तेज़ी के साथ में किया जा रहा है। बाकी जो फ्लाईओवर होने वाला है उसको अभी कनेक्ट नहीं किया गया दोनों तरफ से। और बीच में भी आप देखोगे कि जो रोड है गांव में आने जाने के लिए अभी उस पर काम आपको नज़र नहीं आएगा। तो आगे बढ़ेंगे, फिर आगे चलते हैं। तो अभी यहाँ से आगे निकलते हैं और जैसे ही इस गांव से आगे हम क्रॉस करते हैं तो यहाँ पर अभी आपको काम नज़र नहीं आएगा। कुछ एरिया जो फ्लाईओवर के पास का है तो उसमें अभी काम होना बाकी है। बाकी आगे बढ़ेंगे और आपको मैं complete Meerut outer ring road जो कि मवाना रोड से लेकर और आपका दोराला तक आपको दिखाने वाला हूँ। अभी यहाँ अगर देखोगे थोड़ा सा जो फ्लाईओवर से पहले का एरिया है यानी कि दोराला की तरफ का एरिया, वहाँ पर अभी ये मिट्टी वगैरह डाल के लेवलिंग की जा रही है। तो अभी तक जो हमने इस पे देखा अभी काफ़ी काम आपका रिंग रोड पर बचा हुआ है। और बाकी आपको अगर मवाना रोड से गढ़ रोड और गढ़ रोड से हापुड़ रोड तक की वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल पर जाकर वीडियो देख सकते हैं। और जैसे जैसे बीच में गांव वगैरह हैं या लोगों के खेतों पर जाने के लिए जो रास्ते हैं तो वहाँ पर कई जगह पर अंडरपास दिए गए हैं, जैसा कि अभी आपने पीछे देखा, और कई जगहों पर फ्लाईओवर का भी निर्माण किया जा रहा है। और बाकी अगर देखोगे तो कई जगहों पर रोड बनाने का काम भी चल रहा है, लेकिन मोस्टली जगह पर अभी लेवलिंग की जा रही है, मिट्टी वगैरह डाली जा रही है। तो एक रूट तो लगभग तैयार हो चुका है जिससे कि हम कह सकें कि रिंग रोड कहाँ से गुजरने वाली है। तो आपको मैं उसी रूट से लेकर चल रहा हूँ।
और बाकी अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई भी सवाल या आपका कोई भी सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो अभी यहाँ से हमें जाना पड़ेगा। तो ये फ्लाईओवर यहाँ पर बनाया जा रहा है, तो अभी इसके बीच से हमें निकल के जाना पड़ेगा। तो अभी अगर आप देखोगे तो अभी फ्लाईओवर को कनेक्ट नहीं किया गया है। तो अभी लगभग एन एच फिफ्टी एट के पास में हम पहुंचने वाले हैं और यहाँ पर अगर देखोगे तो यहाँ अभी मिट्टी वगैरह डालकर और उसकी लेवलिंग का काम किया जा रहा है। और आपको मैं दिखाऊंगा कि कहाँ पर जाकर ये Meerut ring road, outer ring road कहाँ पे जाके मिलने वाली है। तो ये पास के गांव की रोड है और उसी के साइड में आप यहाँ पर कंस्ट्रक्शन देख भी सकते हैं। और चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे मैं आपको दिखाता हूँ कि कहाँ जाकर ये मिलने वाला है। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और बाकी चैनल को सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। और जैसा कि अगर आप सामने देख भी सकते हैं कि सामने एन एच फिफ्टी एट जो हरिद्वार हाईवे है, मेरठ हरिद्वार, दिल्ली हरिद्वार, वहाँ हम पहुँच सक पहुँच चुके हैं। अब बराबर में देखोगे कि यहाँ पर ये जो खेत वगैरह हैं उनको प्लेन कर दिया गया और उसके बाद में जो हाईवे के पास का एरिया, यहाँ पर भी इनके कंस्ट्रक्शन का सामान पड़ा हुआ है। और बाकी हम पहुंच चुके हैं दोराला।
तो ये रिंग रोड मवाना से, मवाना रोड से लेकर और आपको कनेक्ट करने वाली है आपके एन एच फिफ्टी एट पर दोराला के पास में। तो सामने दोराला है और इधर की साइड में दोराला का फ्लाईओवर है और दूसरी साइड में हमारा जो टोल प्लाजा है मेरठ का सिवाया में, तो दूसरी साइड में हमारे वो है। बाकी इस वीडियो को यहीं तक रखेंगे, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए राम राम।